वेल हेलो मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। आजकल रियलिटी बेस्ड या रियल इंसिडेंट्स पर मूवी बहुत सारी आ रही है। भुज, शेरशाह, बेल बॉटम, इन सब के बारे में हर कोई बात कर रहा है क्योंकि इसमें बड़े बड़े स्टार्स है। पर 200 Halla Ho मूवी भी एक ऐसी सत्य घटना पर आधारित फिल्म है जिसकी रियलिटी या रियल स्टोरी आपके रोंगटे खड़े कर देगी। जब इसका ट्रेलर आया तो मुझे मालूम ही नहीं पड़ा, नहीं तो इसके ट्रेलर पर ही मैं एक वीडियो बनाता, क्योंकि इस फिल्म की कहानी मैं जहां रहता हूँ यानी कि Nagpur से ही बिलोंग करती है। इस फिल्म की कहानी है ऐसे 200 महिलाओं की जिन्होंने कोर्ट रूम में घुसकर एक बलात्कारी को चाकू, छुरी, कांटे, चम्मच, हथौड़ा, जो भी घर पर यूज किए जाने वाले औजार है उससे छलनी करके मृत्यु दंड दिया था। और जैसे कि मैंने कहा कि ये सिर्फ एक कहानी नहीं, एक सत्य घटना है। आप akku Yadav murder case YouTube पर सर्च कीजिए, आपको इस फिल्म के रियल स्टोरी के बारे में सैकड़ों वीडियोस मिल जाएंगी। पर ये जो फिल्म है इसमें उस मर्डर के बाद उन महिलाओं पर क्या बीती उसके बारे में बताया गया है। अब क्योंकि फिल्म में ना कोई बड़े सुपरस्टार्स का नाम है, ना इसमें कोई सुपर हीरो है, तो ज्यादातर लोगों को इसके बारे में पता ही नहीं होगा। पर हमारे समाज को जिस एजुकेशन की सबसे ज्यादा जरूरत है वो एजुकेशन ये फिल्म आपको जरूर प्रोवाइड करती है। एक, महिलाओं की इज्जत करना, और दो, किसी को भी उसकी जाति या धर्म से ना तोलना। जी हाँ, इस फिल्म का टॉपिक बहुत ही ज्यादा सेंसिटिव है और हमारे समाज के बहुत से डार्क सीक्रेट्स को और अंदरूनी सच्चाई को, जो सेक्सुअल हरासमेंट, वायलेंस, कास्ट को लेकर भेदभाव, करप्शन जैसे टॉपिक्स को बाहर लाकर उसको लोगों के सामने रखने की ताकत रखती है। इस फिल्म का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट पॉइंट है इसकी रियल स्टोरी, जो ऑलरेडी एक ऐतिहासिक घटना बन चुकी है। पर एक बात जरूर कहना चाहूंगा कि इस फिल्म को देखना हर किसी के बस की बात नहीं है, क्योंकि ना तो इसमें बॉलीवुड का कोई मसाला है, ना कोई आइटम सॉन्ग, ना कोई सो कॉल्ड सुपरस्टार। दो घंटे से भी कम इस मूवी में आपको बस एक रियल स्टोरी रियल तरीके से दिखाने की कोशिश की गई है। सभी एक्टर्स ने लाजवाब एक्टिंग की है, स्पेशली द विलन या कहे आरोपी akku Yadav, जिसका नाम बदलकर इस फिल्म में बल्ली चौधरी रखा गया है और जिसको प्ले किया है मिस्टर sahil khattar ने। कमाल का परफॉर्मेंस, कमाल की एक्टिंग। अब देखिए, अगर किसी विलन की एक्टिंग देखकर अगर उससे नफरत होने लगे, उससे घिन आने लगे, तो समझ लीजिए कि उस एक्टर ने अपना हंड्रेड नहीं वन थाउजेंड परसेंट दिया है उस कैरेक्टर को निभाने के लिए। और आपको बता दूं कि sahil khattar के लिए ये डेब्यू मूवी थी। इसके बाद आपको वो रणवीर सिंह की 83 मूवी में भी दिखाई देंगे। पर अगर हम इसे सिर्फ एक फिल्म पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो फिल्म की स्टार्टिंग ही उसके क्लाइमैक्स से होती है और धीरे धीरे उसकी स्टोरी को बिल्डअप किया जाता है। इसका फर्स्ट हाफ काफी स्लो है और ऑलमोस्ट आधी मूवी खत्म हो जाने के बाद से मूवी को देखने का इंटरेस्ट बढ़ने लगता है। मुझे ऐसा लगता है कि अगर बल्ली चौधरी के कैरेक्टर को पहले बिल्डअप करते, उसके बाद उसकी दरिंदगी के बारे में दिखाते, फिर पुलिस कनेक्शन और फिर अगर स्टोरी को आगे बढ़ाकर क्लाइमैक्स में उसको मारने वाला सीन आता और लास्ट में एक दस मिनट का court room drama होता, तो शायद मूवी का suspense बना रहता और अच्छी ग्रिप के साथ मूवी को पेश किया जा सकता था। और इस मूवी में सबसे जानदार सीन तब लगता है जब rinku rajguru का कैरेक्टर बल्ली और उसके साथियों को अपने घर से भगाती है। Best scene. बाकी ये मूवी स्ट्रिक्टली 18 प्लस ऑडियंस के लिए ही है। गालियां हैं, मोलेस्टेशन है, तो आप इसे फैमिली के साथ नहीं देख सकते। और जैसे कि मैंने कहा कि ये मूवी हर किसी के लिए नहीं है, तो इट्स टोटली योर कॉल कि आपको ये मूवी देखनी है कि नहीं। मैं दूंगा इस मूवी को 3.5 आउट ऑफ 5 स्टार्स। मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।